आप लोग बताने जा रहा हूं किस तरीके से आप लोग चौकलेट के घर में बनाये वह भी 5 मिंड में तो आप लोग को मैं रिसीपी बता रहा हूं कैसे कैसे आपको बनाना है आपने एक बर्बन बिस्कुट और यह ले दो इनो और कुछ एक कप मैदा तो अब हम लोग इस बिस्कुट को इसमें ग्राइंड करेंगे तो सब बिस्कुट को आप लोग इसमें डालने पुड़े एक पैकेट बिस्कुट होनी चाहिए तभी आपका केक बहुत ही अच्छा तेस्टी बनेगा हां तो अब यह ग्राइंड हो चुका है अब लोगों मैं दिखाने जा रहा हूं किस तरीके से लिए बिस्कुट इस पाउडर की फॉर्म में आ गया है चॉकलेटी फॉर्म में तो अब इसे अब हम लोग लेंगे एक कप मैदा जो कि इसका क्वेंटी तो अब हमने मिला दिया मैदा और मैदा मिलाने के बाद ऐसा उतका कलर आ जाता है और मैदा मिलाने से इसका सबसे बरा फायदा यह है कि केक थोड़ा टाइट बनेगा जिससे केक तूटेगा नहीं बिल्कुल भी अब हम इसमें मिलाएंगे एक कप मिल्क और इसमें अगर आपको मिल्क नहीं मिलाना है तो आप पानी भी मिला सकते हैं क्योंकि बहुत लोग को दूट पसंद नहीं इसलिए वो पानी ही आइड कर सकते हैं और इसमें हमने आधा कप और दूट डाला है क्योंकि जब तक नहीं इस पॉम में आ जाए तब तक हमें यह मिलाते रहना और अगर और दूट की ज़रूरत हो तो और डाल सकते हैं लेकिन फिलाल के यह तो तयार हो चुका है अब इसमें हम लोग मिलाएंगे हां तो अब हम इसका ख्याल लगते हैं जब एक डाइक्षन में घुमा रहे हैं इनको मिला रहे हैं तो एक ही डायक्षण में मिलाएं नंकि बल्कि भल्कि आपयोजिट डैक्सन के क्योंकि इससे ना कुछ खराबी होते है क्योंकि इसमें वह फटने लगते है जैसे आप लोको दिख रहा है कि फट रहे हैं देरे देरे तो इसलिए इसको इसे एक ही डायेक्शन में घुमाया जाता है हाथ तो हम लोग लेंगे एक बर्तन जिसमें की पूरा ग्रेसिंग क्या ह कि या तेल या किसीम चीज से आप इसे ले ले और हभु लोग इसमें डालेंगे हैं और अच्छी तरिके से डाले और हम लोग यह हो गए तयार अब हम लोग लेंगे कुछ ड्राए फ्रूट्स जो कि बहुत अच्छा लगेगा इसमें यह उप्षिनल है अगर आप लोग को कि अब हम लोगों ने डाल लिया ड्राइ फुट्स अब हमारा बैटर तयार है वन में डालने के लिए अब मैं मैं इसे लेकर जा रहा हूं आपना गुंट वह जैंग्या रहा हूं आप या और अब लोग को यह माइक्रोबे पावर लेबल पर डालना है और ये इस नारे हमलों को फांच मिनिटerek कर लिना किया और हम लोगे पूरे हैं हमारा केक तैयार हो चुका है हमलोग निश्मराइनिक देखनी जा रहे ऐँ बहुत च्शा केक बना है ऑको हमारा केक तैयार हो चुका है तो अब मैं इस तेयार ह cervy और ने को किस तरीके से बना है और अभी मैं इस केप को देश्ट कराने जाने है हमारे न्यूग देश्ट हारिस तो ये पढ़ना से है ये भी जाल लेजिए ठीक है तो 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 तेस्ट करें देखें कैसा है ये केक अब अब आपको कैसा लगा है ये अगर आपको इसका रिश्ट जाना है तो मेरे सो जरूर मिले और मैं आपको अरिशी तरीके से बता दूगा और आप लोगी जरूर रिशी जाने और बनाने का परीकासी कि और अच्छी से बनाए सालाम अले कुम अले कुम ये